हाई गाई वेल्कम बेक टू में जनेज़ फ्रेंट्स आज की वीडियो आपके साथ आप टू टू या जूडा की वीडियो शेर करने जा रहा हूं अगर आप भी एक सिह बहुं है तो आपको ये वीडियो जूरूर दिखनी चाहिए अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे अब तो मैंने चानल को लाइक, सब्सक्राइब जुरूर कीजिए तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंट्स सबसे पहले मिने मदर ने थोड़ा सा आपने हाथ में ओईल लिया है और में ब्रेदर की बालों की अच्छी तरह से मसाज की है तो फ्रेंट्स ओईल लगाने से जो टैंगल होती है वो अच्छी तरह से रिमूव हो जाती है हमें बालों की लेंद पर भी ओईल एपलाएगाना चाहिए ताकि जो tangles होती है वो अच्छी तरह से remove हो जाए उन्होंने सबसे पहले बालों में से tangles को अच्छी तरह से remove किया है फ्रेंस tangles remove करने से जो हमारे braid होती है बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है तो हमें tangles को अच्छी तरह से remove करना चाहिए फ्रेंस सबसे पहले हमें tangles को जो भी hair style बनाना हो तो हमें tangles को अच्छी तरह से remove करना चाहिए अगर हम tangles को अच्छी तरह से remove नहीं किया रहंगे तो हमारा कोई भी जो hair style है वो अच्छी तरह से नहीं होगा ट्रैंसम में टैंगल्स को धीरे धीरे मूव करना चाहिए जरा जोर से नहीं करना चाहिए क्योंकि हमारे बाल बहुत जरा कमजोर होते हैं आप इसके लिए मोटी कॉम का भी यूज कर सकते हैं झाल आप आप जज कर सकते हैं प्यवक ठाम क्योटमा निछ्टियों के सीपक निच्सका चीध्स बीच्सलिक करें हैं कोट फ्ञार लादाज के लाना शादा हुआ हुआ क लगई कि लेकर के के सिवान प्रेंड्स जारी टैंगल अच्छी तरह से रिमूव हो चीगी है तो अब मेरे ब्रदर की मेरे मॉम ब्रेड मिनाने वाले हैं फ्रेंड्स होगा मेरे ब्रदर की ब्रेड बना रहे हैं अब देख सकते हैं प्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ब्रेड कितनी नीड और क्लीन हो रही है प्रेंड्स आप देख सकते हैं देख सकते हैं प्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हैं चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर गीजिए तो मिल तो हम आप मीना क्रूडे जाद तरते के लिए बाए